जय श्री राधे मित्रों, मैं पंडित आशीष शर्मा बरनाला आज एक नए विषय के साथ इस वीडियो के माध्यम से उपस्थित हुआ हूँ। आज का जो मेरे विषय है वह है गोचर फल 2020। मित्रों, आज बात करेंगे राहु का शुभ और अशुभ गोचर फल 2020 के बारे में। तो 25 मार्च 2020 से 22 सितंबर 2020 तक राहु ग्रह मिथुन राशि में ही संचार करेंगे, यानी मिथुन राशि में इसका विशेष प्रभाव पड़ेगा। इसके साथ साथ 22 मार्च से लेकर के 22 सितंबर 2020 तक मिथुन राशि में संचार करते हुए यह राहु 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालेगा, आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले जातक, इनको कोई शुभ समाचार प्राप्त हो, धन लाभ व उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। यदि कोई विदेश जाना चाहता हो तो विदेश गमन की योजना बनेगी। अगली बात करते हैं वृष राशि की। तो वृष राशि वाले जातक धन प्राप्ति में विघ्नों का सामना रहेगा। अचानक धन की प्राप्ति होने के योग बनते हैं तथा अचानक हानि का भी भय है। और वृष राशि वृष राशि वाले जातकों को मानसिक तनाव की संभावना है। अगली राशि मिथुन राशि। तो जो मिथुन राशि वाले जातक हैं इनको शारीरिक कष्ट हो सकता है, तनाव, मन परेशान अधिक रह सकता है, बनते कार्यों में अड़चने आएंगी, खर्चों की भी अधिकता रहेगी। इससे अगली राशि कर्क राशि। सामान्य आय के साथ साथ खर्च भी बहुत अधिक रहेगा। किसी अप्रिय घटना के कारण मन में अशांति रहेगी। तो सिंह राशि वाले जातक धन लाभ व उन्नति के चांस बनेंगे, परंतु खर्च भी बहुत बढ़ेंगे। विदेश या दीर्घ यात्रा का विचार बन रहा है। अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक जातिका वृथा दौड़ धूप अधिक, बनते कार्य में विघ्न पड़ेंगे। घरेलू एवं व्यावसायिक उलझनों के कारण तनाव बढ़ेगा।
अगली राशि तुला राशि। तो तुला राशि वाले बिगड़े कार्यों में कुछ सुधार होंगे। वाहन आदि सुखों की प्राप्ति होगी। खर्चों में वृद्धि होगी। किसी नज़दीकी बंधु से विरोध होगा। वृश्चिक राशि, लाभ कम, खर्चा अधिक रहेगा। शरीर कष्ट एवं रोग भय रहेंगे। अपने भी परायों जैसा व्यवहार करेंगे। अगली राशि धनु, बनते कार्यों में अड़चने होंगी। लाभ कम व खर्च अधिक होंगे। परिवार या पति पत्नी में मनमुटाव हो सकता है। मकर राशि वाले, अचानक धन लाभ होगा। कार्य व्यवसाय में भी अचानक सफलता मिलेगी। शुभ यात्रा एवं परिवार से मेल मिलाप होगा। कुंभ राशि, किसी नज़दीकी बंधु से तनाव होगा। रोग व शत्रु भय खर्च होगा। खर्च अधिक होंगे एवं मानसिक तनाव रहेगा। संतान एवं विद्या संबंधी कार्यों में विघ्न बाधाएं उत्पन्न होंगी। मीन राशि वाले, कार्य व्यवसाय में विघ्नों के बाद सफलता मिले। आय के साथ साथ खर्च अधिक रहेगा। घरेलू उलझनें बढ़ेंगी। तो ये है 12 राशियों का फल जो कि 25 मार्च 2020 से 22 सितंबर 2020 तक के लिए है। क्योंकि 25 मार्च से मिथुन राशि में राहु का गोचर फल का यह मैंने आपको बताया है और इसके लिए हमने क्या उपाय करने हैं। यदि किसी को इस प्रकार के कष्ट आ रहे हैं या इस प्रकार के आगे कष्ट आ सकते हैं तो उनको, उन जातकों को, उन जातिकाओं को क्या करना चाहिए। तो राहु शांति के लिए भूरा वस्त्र दान करें, कंबल का दान करें, सतनाजा पंछियों को डालें और राहु के मंत्र का ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः इस मंत्र का अठारह हज़ार जप करें या प्रतिदिन एक माला करें। तो मित्रों, मुझे आशा है कि आपको आज की इस वीडियो से बहुत लाभ हुआ होगा, कई चीज़ें समझ आई होंगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी और इसी के साथ साथ मैं आपसे ये कहूँगा कि मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो मैं बताऊंगा कि 23 सितंबर 2020 से 22 अप्रैल 2021 तक किस राशि में राहु गोचर करेगा और 12 राशियों पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तब तक के लिए मैं इस वीडियो को यहीं विराम देता हूँ। राधे राधे।